दोस्तों, जैसा कि इसके पिछले वाले वीडियो में हमने अपने Driving licence me mobile number को अपडेट करने का प्रोसेस देखा था, वैसे ही इस वीडियो में हम अपने RC यानी कि रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में अपने mobile number को अपडेट करना सीखेंगे, वो भी विद इन अ फ्यू मिनट्स, और आरटीओ जाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो थैंक यू सो मच। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको परिवहन की official website पे आ जाना है। इसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। यहाँ आपको ऑनलाइन सर्विसेज वाले टैब पे क्लिक करना है और व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज में आ जाना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है जहाँ से आपने गाड़ी को परचेज़ किया है, और नेक्स्ट पेज पर आपको अपना आरटीओ सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद डिक्लेरेशन बॉक्स पे टिक लगा देना है और प्रोसीड के बटन पे क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने एक पॉपअप बॉक्स आएगा जिसमें प्रोसीड के बटन पे आपको क्लिक कर देना है। आफ्टर that आपको ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा जिसमें आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आते हैं तो आपको यहाँ mobile number update का एक आइकन मिल जाता है जिस पर कि आपको क्लिक करना है। अगर ये आइकन आपको यहाँ ढूंढने पे दिक्कत आती है तो यहाँ सर्विसेज पे क्लिक करेंगे और एडिशनल सर्विस पे आ जाएंगे। यहाँ आपको update mobile number ये वाला ऑप्शन मिल जाता है जिस पर कि आपको क्लिक कर अगेन आपके सामने एक पॉपअप बॉक्स आएगा जिसमें आपको येस पे क्लिक कर देना है। देन आपके सामने एक फॉर्म आ जाता है जिसमें कि सारे इंफॉर्मेशंस आपको फिल कर देनी है। जैसे कि यहाँ पर आपको अपना व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे चेसिस नंबर एंटर करना है, फिर इंजन नंबर एंटर कर देना है। आपके रजिस्ट्रेशन की डेट यहाँ पर एंटर कर देनी है और अपने रजिस्ट्रेशन की वैलिडिटी यहाँ पर एंटर करनी है। फ्रेंड्स, ये सारी ही डिटेल्स आपको आपके RC पे प्रिंटेड मिल जाएगी, तो आप वहाँ से देखकर ये सारी इन्फॉर्मेशंस यहाँ पे इजीली भर सकते हैं। उसके बाद शो डिटेल्स के बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने कुछ फर्दर इन्फॉर्मेशन देने की रिक्वायरमेंट हो जाती है, जैसे कि आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर फिलअप करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम एंटर कर देना है जो कि आधार में रजिस्टर्ड है। फिर आपको यहाँ पर अपना mobile number एंटर कर देना है। I agree के बॉक्स पे क्लिक करना है और वेरीफाई के बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ आपको कुछ इन्फॉर्मेशन शो कर रहा है कि इसके पहले आपके RC में कौन सा नंबर अपडेट था और एग्जिस्टिंग ओनर नेम इन वाहन, ये दोनों इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। और आपके RC में पहले से कोई mobile number update नहीं था तो यहाँ पे ब्लैंक रहेगा। फिर आपको यहाँ पर update mobile number पे क्लिक कर देना है।
और आपको एक पॉपअप बॉक्स मिल जाएगा जिसमें mobile number has been updated successfully का मैसेज होगा। आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। तो इस बहुत ही आसान से तरीके से आपने अपने RC me mobile number को सक्सेसफुली अपडेट कर लिया है। आई होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करके अपने RC me mobile number को अपडेट कर लें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें सो that वो भी अपने RC में नंबर अपडेट कर सकें। अगर आप जानना चाहते हैं कि आप अपने डीएल में mobile number को कैसे अपडेट कर सकते हैं तो इस वीडियो को वॉच करें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर दें सो that जब भी मैं वीडियो पोस्ट करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.